हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Edit Distance का प्रिंटिंग ऑपरेशंस। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि अगर मेरे पास एक स्ट्रिंग है स्ट्रिंग वन और उसे मैं स्ट्रिंग टू में कन्वर्ट कर रहा हूं तो मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस क्या होगा। पर हमें क्या ये पता चले था कि ये ऑपरेशंस कौन-कौन से हैं? आंसर है नहीं। ठीक है, तो ये कैसे पता चलेगा हमें, उस चीज के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये चीज बताना चाहता हूं कि अगर आप टैब ऑफ आई जे को अपडेट कर रहे हैं तो आपका वैल्यू या तो यहां से आएगा, या तो यहां से, या तो यहां से, that is tab of I minus one J से, या tab of I minus one J minus one से, या आई जे माइनस वन। और अगर आपका वैल्यू यहां से आ रहा है that means tab of I minus one J minimum है। और इसका मतलब और क्या होता है कि आपने डिलीशन परफॉर्म किया हुआ है, और क्या डिलीट किया हुआ है, स्ट्रिंग वन के आईथ कैरेक्टर को। ठीक है, और अगर आपका आंसर यहां से आया हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये मिनिमम है। और इसका दूसरा मीनिंग क्या है कि आपने स्ट्रिंग वन में स्ट्रिंग टू का जेथ कैरेक्टर को इंसर्ट किया है। ठीक है, that is आपने इंसर्शन परफॉर्म किया हुआ है। और अगर आपका आंसर यहां से आ रहा है, इसका मतलब दो चीज होता है। पहला चीज क्या है कि आपने स्ट्रिंग वन के आईथ कैरेक्टर को, ठीक है, स्ट्रिंग टू के जेथ कैरेक्टर से रिप्लेस किया हुआ है। ठीक है, और दूसरा मीनिंग क्या है कि आपने कुछ भी नहीं किया हुआ है। और ये कुछ भी नहीं का मतलब क्या है, देखिए पहले आप क्या करोगे, स्ट्रिंग वन के आईथ कैरेक्टर को स्ट्रिंग टू के जेथ कैरेक्टर से मैच कराओगे। अगर मैच नहीं होगा तो रिप्लेस करोगे, अदरवाइज आपको कुछ करना ही नहीं है। तो पहला केस क्या हुआ कि जब दोनों कैरेक्टर इक्वल है तब हम डायगोनल पे जाएंगे, और दूसरा कैरेक्टर क्या हुआ, अगर हम रिप्लेस कर रहे हैं, दोनों ही केस में हम डायगोनल पे जाने वाले हैं, तो रिप्लेस और सेम। तो ये रहा कि हम क्या करेंगे। ठीक है, मतलब अगर हमारे पास एक सेल को अपडेट कर रहे हैं तो डिपेंडिंग अपॉन कहां से वैल्यू आ रहा है हम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं। तो अब हम कोड को समझते हैं। तो ये है मेरा कोड, ठीक है, प्रिंटिंग ऑपरेशंस के लिए। तो सबसे पहले मैं क्या चेक कर रहा हूं, क्या m इक्वल टू जीरो है और n भी इक्वल टू जीरो है, और अगर ऐसा है इसका मतलब क्या है कि दोनों ही स्ट्रिंग्स एम्प्टी है। तो मैं क्या करूंगा, प्रिंट कर दूंगा ऑल डन। ठीक है, दूसरा केस क्या है, क्या m ग्रेटर देन जीरो है and n is equal to equal to zero है, that is मेरा जो फर्स्ट स्ट्रिंग है इसमें कुछ कैरेक्टर्स है और सेकेंड स्ट्रिंग जो है ये एम्प्टी है। तो इस केस में मैं क्या करूंगा, डिलीट करूंगा स्ट्रिंग वन के कैरेक्टर्स को। ठीक है, देख लीजिए यहां पे मैं यही चीज कर रहा हूं और डिलीट करूंगा मैं एक एक करके, जो कि मैं अपने कोड में कर रहा हूं। तो अब आते हैं इस वाले कंडीशन पे। यहां पे मैं क्या चेक कर रहा हूं, L if m is equal to equal to zero, that is क्या मेरा स्ट्रिंग वन जो है वो एम्प्टी है और स्ट्रिंग टू में कुछ है। ठीक है, मान लीजिए एक्स वाई जेड। तो इस केस में मैं क्या करूंगा, इन कैरेक्टर्स को इंसर्ट करूंगा स्ट्रिंग वन में। तो देख लीजिए यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, इंसर्ट कर रहा हूं, ठीक है, एक एक करके। और ये फंक्शन कॉल मतलब है एक एक करके कर रहा हूं। अब यहां पे आ जाइए, एल if that is, मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, कैरेक्टर्स को मैच कर रहा हूं। और अगर मेरा कैरेक्टर्स मैच हो रहा है मतलब मुझे कुछ भी नहीं करना है और मैं डायगोनल पे जा रहा हूं, ठीक है। कैरेक्टर्स मैच नहीं हो रहा है और मैं डायगोनल पे जा रहा हूं, ठीक है। अब आते हैं यहां पे, देखिए यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, tab of B U M minus one N minus one is smaller than equal to this thing. इसका मतलब मैं क्या चेक कर रहा हूं कि क्या जो मेरा डायगोनल है वो छोटा और इक्वल टू है अपर वैल्यू से, एंड डायगोनल जो है छोटा और इक्वल टू है लेफ्ट वैल्यू से। इसका मतलब क्या हुआ, मेरा जो आंसर है वो डायगोनल से आएगा। और इसका मतलब क्या हुआ, अगर ऐसा होता है तो मैंने रिप्लेस किया हुआ, और रिप्लेस क्या किया हुआ है, स्ट्रिंग वन के आईथ कैरेक्टर को स्ट्रिंग टू का जेथ कैरेक्टर से, ठीक है। और उसके बाद मैं इस फंक्शन कॉल को चला दूंगा, that is बाकी के स्ट्रिंग्स में मैं चेक करूंगा। और यहां पे देखिए tab of B U M N minus one, M N minus one क्या है, एम एन माइनस वन जो है वो ये वाला सेल है, ठीक है। और इस सेल का सिग्निफिकेंस क्या है कि मैंने इंसर्ट किया हुआ है, और इंसर्ट क्या किया हुआ है, स्ट्रिंग टू का जेथ कैरेक्टर को स्ट्रिंग वन में मैंने इंसर्ट किया है। देख लीजिए यहां पे मैं इसी चीज को प्रिंट कर रहा हूं, इंसर्ट स्ट्रिंग टू का जेथ कैरेक्टर को एट पोजीशन एम, ठीक है। और फिर ये फंक्शन कॉल चला रहा हूं जो कि बाकी के स्ट्रिंग्स में चेक करेगा। अब ये लास्ट, और अगर इन दोनों में से कुछ नहीं है मतलब क्या हुआ कि मेरा जो मिनिमम है वो यहां से आया हुआ है इस पार्टिकुलर सेल से। और अगर ऐसा है इसका मतलब क्या है कि मैंने डिलीट किया हुआ है, और डिलीट क्या क्या किया हुआ है, स्ट्रिंग वन के आईथ कैरेक्टर को, ठीक है। तो इस चीज को मैं यहां पे प्रिंट करवाऊंगा, करेक्ट। ये रहा मेरा कोड। अब हम समझते हैं इस कोड को कि ये जो मेरा कोड है कैसे काम करेगा, जो मैंने टेबल बना रखा है उस पे। और मैं टेबल में क्या कर रहा हूं, देखिए इस सेम टेबल को मैंने फिल किया था बॉटम अप वाले वीडियो में, ठीक है। तो बेसिकली मैं देख रहा हूं कि अगर मैं ए बी, अगर मैं ए बी सी डी को X Y A B Z बनाता हूं तो मेरा कितना ऑपरेशंस लगेगा, और ये है चार, ठीक है। अब हम निकालेंगे कि हम कौन-कौन सा ऑपरेशंस कर रहे हैं यहां पे।
ठीक है, तो देखिए आपका आंसर कहां से आया था, आपका आंसर आया था यहां से, इस वाले सेल से। तो आप यहां से बैक ट्रैक करना शुरू करेंगे। तो देखिए इन तीनों में से मिनिमम कौन सा है, मिनिमम ये दोनों ही है, लेकिन मेरे कोड में क्या हुआ है कि मैंने रिप्लेस वाले को चूज किया हुआ है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, यहां पे चले जाऊंगा। और एक चीज, आपको दैट इज स्ट्रिंग ट्रांसफॉर्मेशन के लिए मल्टीपल आंसर्स हो सकता है। ठीक है, और डिपेंडिंग अपॉन द कोड आप उस आंसर को प्रिंट कराएंगे। ठीक है, डिपेंड करता है कि आपने कोड क्या लिखा हुआ है। तो मैंने जिस जो कोड लिखा हुआ है वो रिप्लेस वाले को चूज करेगा। ठीक है, तो देखिए मिनिमम ये वाला है डायगोनल, इसका मतलब क्या है कि उसने रिप्लेस किया हुआ है, दैट इज उसने डी को जेड बनाया है। ठीक है, देखिए यहां पे पहले मैंने ये प्रिंट करवा दिया कि स्ट्रिंग वन के mth कैरेक्टर को उसने क्या किया हुआ है, स्ट्रिंग टू के nth कैरेक्टर से रिप्लेस किया हुआ है। ये है डी, ये है जेड। ठीक है, अब ये डायगोनल पे चला गया। अब मैं वापस से चेक करूंगा, यहां पे देखिए सी है और यहां पे बी है, क्या कैरेक्टर्स इक्वल है? नहीं है। तो इन तीनों में से जो मिनिमम है उससे इसका आंसर आया होगा। लेकिन देखिए यहां पे ये मिनिमम है तो इसका आंसर टू से आया हुआ है। ऊपर का मतलब क्या होता है, ऊपर का मतलब आपने डिलीशन परफॉर्म किया हुआ है, दैट इज आपने सी को डिलीट किया हुआ है। ठीक है, तो आप चले जाओगे ऊपर। अब आप ऊपर आ गए, आप क्या देखेंगे, कैरेक्टर्स को मैच करवाएंगे। देखिए यहां पे है बी, यहां पे है बी, दैट इज आप डायगोनल जाओगे। अब फिर कैरेक्टर्स को मैच करोगे, यहां पे है ए, यहां पे है ए, तो कैरेक्टर्स मैच। आप क्या करोगे, फिर डायगोनल जाओगे। ठीक है, अब देखिए यहां पे स्ट्रिंग वन का जो लेंथ है वो हो गया equal to zero and n is greater than zero. So ये वाला जो कंडीशन है ये आपका ट्रू हो जाएगा। तो क्या होगा, अब एक एक करके ये कैरेक्टर्स को इंसर्ट करेगा, दैट इज स्ट्रिंग टू के कैरेक्टर्स को स्ट्रिंग वन में इंसर्ट करेगा। तो सबसे पहले क्या होगा, ये प्रिंट हो जाएगा, दैट इज इंसर्ट वाई। ठीक है, और उसके बाद क्या होगा, यहां पे चले जाएगा। देखिए यहां पे मैंने फंक्शन कॉल किया हुआ है ना, तो ये यहां चले जाएगा। तो अब हो गया मेरा m equal to zero and n equal to one. तो अगेन ये वाला कंडीशन ट्रू हो जाएगा और क्या करेगा ये, अब ये प्रिंट कर देगा इंसर्ट x। ठीक है, इंसर्ट x प्रिंट होगा और जैसे ही ये प्रिंट होगा ये अब चला जाएगा यहां पे, और यहां पे जैसे ही आएगा m और n दोनों ही जीरो हो गया, और जैसे ही m और n जीरो हो जाएगा वो प्रिंट हो जाएगा ऑल डन। ठीक है, तो अब एक बार रिवाइज करते हैं तो हमने क्या किया हुआ है।
ये था मेरा, ये था मेरा ए बी सी डी। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, डी को जेड बनाया, फिर सी को मैंने डिलीट कर दिया, ए बी को मैंने कुछ भी नहीं किया, फिर यहां पे मैंने एक्स इंसर्ट किया, सॉरी यहां पे मैंने वाई इंसर्ट किया और यहां पे मैंने एक्स इंसर्ट किया, तो बन गया ना X Y A B Z. तो ये है मेरा प्रिंटिंग ऑपरेशंस का कोड कैसे काम करेगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and thanks a lot for watching.